भारत का सबसे बड़ा अंडर वाटर फिश्ट अनल एक्सपो मित्तल ग्राउंड मुम्रा में सभी लोगों के लिए आ चुका है अब आपको ये फिश्ट अनल देखने के लिए दुबई, सौधी, अफ्रिका या फॉरेन में नहीं जाना पड़ेगा आप इसका एक्सपीरियं पर आपको जबरदस्ट अंडर वाटर फिश्ट अनल एक्सपो शॉपिंग सेल्पी पॉइंट, स्पेशल केट्ज जोन के साथ पूट खोट, आउगली, अम्यूजमेंट पार्स, फ़ण फैर, 30 उपीज में कोई भी घर का समान एक ही चत्पे नीचे आप सभी लोगों के ल आज यहां पर आप लोगों को ब्लाने का मक्राइब आज यहां पर आप लोगों को बलाने का कि अपलोगों जैसे पता है कि अपलोगों के मामले में अलम्दोल्ला मुस्किमलीक जो वो शुरुवाती दिनों से काम करी जब से प्राइवटाज़ेशन का मैटर वहां सामने आया हुए तो मैं आपको बता दूब कि जैसे कि हमने भूग अटाल की ती जिन मुद्दो पे क कही जएक जिए पड़ाज हमारी के बच प्राइब करें के उसको तो फिर हमने यह फैसल में अप्लोम यह оthaconom करें के लिए तो हमने जो सादल को एक लिए नगे में आपको बता दू कि आज यहां पर आप लोगों को बुलाने का असल मकसद दिया था कि एक और प्याइल जो है इस होस्पिटल के मैटर के लिए जो है वह दाखिल की गई ती जो लेटेगेशन नमबर यहां से एक साल पहले 2022 में जो है वह जो है अपी सी आर वालों ने जो है वह इसके ओपर पैडिशन दाखिल की ती बट उनके पैडिशन का जो उद्देश था वह यह था कि इस होस्पिटल को जो है वह शुरू करने के लिए जो लागत लगी थी वह जो है उसको और उसके बनन अब आपको बताओ कि पी एल जब आखिल वी थी और अभी इसका जो है जज्जमेंट आया अब मैं आपको बताओ कि यह जज्जमेंट जब आया तो इसके अंदर मुम्रा वालों के लिए दो खुशकर्ण मतब दो चीज़ आई एक उनके लिए जो है वह खुशकबरी थी औ आप में जो पी आई दाखिल किया और जो दूसरे पक्ष ने प्याइट लिए आप में और उनमें चा अंतर हमारा जो पी आई था हमारा जो पी आई है एक सौाट वाजर तेएज वह यह था कि इसको प्राविटाइज ना करे यह ऐसी फैसिलिटी मिले उनको जो सरके बाह से पेर जाएं तक फ्रीला यह हमारा जो था क्योंके यह लोग जब गए थे तब प्राइविटाइज का कोई मामला सामदें नहीं आया था यह लोग भी जब गए थे तो यह लोग पुर्प्शन के लें कहते आ और प्राइजरिन ना हो यह पूरी फैसिलिटी मिले तरीके से वह हमने फाइल की लेकिन जब कमिशन बिठाई गई उनको बोला गया तब यह चीजे जो सामने आई तो देखिए उन्हों नहीं किया मैं आपको बुलाने का मकसद दिये कि मैं उनको मुबारक बात देना चाहूंगी मुम्रा वालों की तरफ से कि उनके एटलिस प्य सबसे आखरी 37 पॉइंट में जो स्टी पॉइंट है इसके अंदर बाकाइदा लिखा हुआ है प्रॉइंट करूंगी मैं हर अथोरिटी को कम्प्लेंट करूंगी या उसके बार में बात करूंगी मैं अपनी अर्जी दोंगी अगर कहीं पर मेरी बात नहीं सुनी गई तब म इतने बड़े-बड़े अड़ोकेट्स अगर वहां पर बैठे हुए तो इसका मतलब तो यह हुआ ना कि जिसने गबन किया जिसने करप्शन किया वह तो आजाद भूम रहे है पीबी तो आप जो यह बोल रहे हो कि यह सक्सेस्फुल कैसे हुई यह पूरी तरीके से सक्सेस सबस्वन नहीं हो यह आपको बोलना चाहिए इसमें अभी भी एक मैटर जो है वह बाकी रह जाता है यह जो नहीं है यह फाइनल जज्जमेंट आया है इनकी प्याइल का अब जज्जमेंट आगे इसका मतलब आप इसके उपर अपील भी नहीं कर पाऊगे आप मैं इसी लि सब्सक्राइब करोंगी मैं उनकों सब्सक्राइब करोंगी कि यह करप्शन का मामला जो अब तक आगे नहीं आया ऐसे लोग जो अभी भी आजाद भूम रहे सो करोड़ का गबन करके वो पर कारवाई हो तो आप इसके लिए सुप्रीम कोट तक जाए तो आप करप्शन के करेंगे तो प्याइब करेंगे कि कोई भी वहाँ पर जाए हमारा यह हमारा भूकरतल भी इसी लेती वह लेकिन उसी के बाद यह चेंजे हुआ ना कि भाई भूकरतल हमने क्यों किया था कि आपके पास राशन काड़े तो आप अगर कह रही है कि जो करप्शन का मामला था त प्राउटि डाला तो इस नोंने टालेंगे तो हम नहीं था तो हमने लाग उप्रिया देंके जब अब बताता हूं कि यह सब्सक्राइड बात हो बताता है तो आप आप प्राइवेट पे किया था था यूंभ ने लाग उपसे होगे ठाइस प्राइड प्राइवेट थी किया थे कि एक मैटर चल रहा है और एक सब्जेक्ट पर सुन्वाई हो रही है हमने लागर पर देने कि आप यह सुन्वाई नहीं गरवाई ताके मामला उल्टा नहीं हो जाए सब्सक्राइब कि आपके मैटर पर सुन्वाई चल रही थी और हमारा जब मैटर गया ना तब तक आपके मैटर पर सुन्वाई क्यों नहीं मैं बता रही हो गई आपको एक मिनट टी-एमसी को गाइडेंस दिया गया था लास्टेम ओडर आया था हाई कोट से कि आप कमिशन ब कर रही थी इसी वज़े से जो है वह हमने इसके अपर कर आपका मैटर तो बोट पर है नंबर भी है आपको समझ जागे कि मैटर बोट पर है अगर आप देखेंगे कि देखेंगे इस डियली बोट डश्रवात की टीन अकश्र कैस्ब बैलेंस डेली बोट के नौट बी टेकर मतलब बोट पर बचे पर हमने ले पाएंगे इसाह इस एक है कि तना पौन को कि तक आपका मैटर जच के पास नहीं पहुंचा नहीं नहीं पहुंच गये देखें पहले भी जो फुवा अपको जद ने साफ बूल दी आपको कि हमारे पास अभी समय नहीं बात में निए डिवियमें आपको पता रही हूं अभी भी मैं आपको बता रही हूं अल्डेडी एक तो अभी आपके प्याइट पर क्या हुआ था वो बता है ना आपके प्याइट पर क्या तुन्हों आई हुआ तुन्हों को तुन्हों लोगों का सब्चेट अभी हुआ था हुआ ए प्याइयल फाइल की तब वाएड नहींता। अपना पूरा डेटा आपको लाके देते हैं आप जो है वो फाइट गरो आपको कुछ नहीं करना लेकिन उन्हें टाइम नहीं दिया टाइम नहीं देने कि वह हमारा लागुत पगट्चा हुआ उसके बाद जब मेटर चालू हुआ तो हमने गम खाया लेकिन यहां की जो प्र आने के लिए कि अवाम का जो मकसद है अवाम की जो जो जरूरा थे वो उसको पूरा हो गया है अगर वो प्याइल में नहीं लेते हैं तो हमारा प्याल लगावाई था हमने लागट्चा का एडवोकेट किया हुआ है ठीक है लेकिन नेना मैं यह बताना चाहूंगे आखिर म क्या चुप रहा है इसके पीछे जिसने करप्शन किया उसको भी तो सजा मिलने चीए उसके ओपर जानकारी उसके वह इंक्वाईरी होने से यह करें करें के लिए अभी करेंगे कि हमारा अब बिलालवु स्टेंट नहीं है हमारा लोगों की श्रुविदा देना बाराबरा और लोगा काम होना तुझा उसके जिसने यह पाईल किया था उसमें जो में उसका अउद्देश था वो पूरा नहीं हुआ. इसलिए मैं APCR वालों को बोलना चाहरी हूँ कि आपने corruption के matter के लिए इसके लिए फाइल किया था जिसके ओपर कोई judgment नहीं आया है तो आप इसके ओपर क्या करेंगे अर्यडी एक petition file थी इसके ओपर कर सकते ना आगे जाकर हम लोगों ने कल प्रेस कॉंफरेंस किया और आप प्रेस कॉंफरेंस करने तो एक ने कुछ किया ना तो आज हम भी कुछ कर लेते साथ में तो उनकी भी तो नहीं सुन्दी जाती ना हम लोग लौट भी कर तो ना ने होगों अपना तो पहुतते साथ रिखतार लेए किससे को पता भी नी था कि यह ओस्पीटल काईशे चलने वाले मालुम था कि announ eerste कीं किस कि अब तक यह पूरा टेंडर जो 90 डेस की आप बात कर इससे कोट और कोई लेना देना नहीं है मैं आपको अभी बता दू उसमें टेंडर में अल्डी में अल्डी मेंशन किया हुआ था कि जब भी आपको वर्क और मिलेगा उसके 90 डेस में आपको चालू करना है तो यह जो ब कि अब बता हुआ कि सिर्फ जिसके पास राशन कार्ट होगा उसको मिलेगा आप अब जया हुआ है कि ईसको उसको विलाज मिलेगा और यह हमारा उद्देश था यह हमारी प्ल का उधिषा जब आपको पता दूम आप सभी को मुम्रा यहां को पता दू कि हम जो अपना पी भी कंटीनियू रहने वाला है और इसकी जैसे भी कौपी आती वह मैं आपको इंशालाद देट टूदे पो इनफर्म करूंगी लेकिन हम लोगों पी अपना प्याल विड्रों नहीं करने वाले इसके अपर भी काम होते रहेगा साथी साथ में और लोगों को मैं आखिर में आम प्याल दाखिल किया था उसके लिए आप लिए सुप्रेम कोट तक जाहिए ताकि जो लोग सब्सक्राइब करने के पीछे बैठे वेते इनको जो वनकिस की सजा मिलने चाहिए झाल झाल झाल